Hello guys, welcome back my channel. Guys, आज हम बनाएँगे methi ki kadhi. तो गाइस, आप लोग मुझे कमेंट में बताएँ क्या आपने पहले methi ki kadhi बना के खाई है, और अगर नहीं तो भी मुझे कमेंट में बताएँ, मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन गाइस, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और शेयर भी कर दें, और वीडियो में आखिरी तक बने रहें तभी रेसिपी ठीक से समझ में आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये देखिए, हमने मेथी ली है और इसे हमने पत्ती पत्ती इसकी तोड़ ली है मेथी की, और इसके बाद धुल के साफ़ कर लिया है। और अब हम इसको कट करेंगे। देखिए, हमें ज़्यादा मेथी नहीं लेनी है, सिर्फ एक मुट्ठी मेथी है। आप देख पा रहे होंगे हमने इस तरीके से एक मुट्ठी मेथी ली है और इसे साफ़ कर लिया है, और इसकी पत्तियां ही ली हैं हमने, इसकी सारे डंठल तोड़ के हटा दिए हैं। और इसके बाद में हम इसको अब कट कर लेंगे। बारीक कट करना है हमें। तो देखिए, हम इस तरीके से ऐसे हमने मेथी को बारीक कट कर लिया है। सारी मेथी को हम इसी तरीके से बारीक कट कर लेंगे। तो ये देखिए, हमारी मेथी है कट के रेडी हो चुकी है और इसको अब हम रख देंगे एक साइड में। अब आगे की प्रोसेस शुरू करते हैं। तो ये हमने दही लिया है, ये हमारे घर का ही बना दही है। आप छाछ भी ले सकते हैं, लेकिन हमने ये घर पे दही बनाया था, उसी से हम कढ़ी बनाएंगे। तो पहले तो हमें दही को फेंटना है, तो पहले हम इसको स्मूथ सा फेंट के रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए, हमारा दही फिट चुका है, एकदम स्मूथ सा दही बन फिट के रेडी हुआ है। और इसे आप पानी डाल के पतला भी कर सकते हैं या फिर बाद में पानी डाल दें। और इसके बाद में हम लेंगे बेसन, क्योंकि बेसन के बिना कढ़ी कैसे बनेगी। तो हमने तीन से चार चम्मच बेसन ले लिया है, आप अपने कढ़ी की मात्रा के हिसाब से ले लें। और एक चम्मच हमने हल्दी पाउडर लिया है और इसके बाद में एक चम्मच धनिया पाउडर लिया है। लाल मिर्च हमने टेस्ट के हिसाब से ली है, आधी चम्मच ली है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले लें। और इन सबको हम इसी में अच्छे से घोल देंगे। इस तरीके से हम इसका पेस्ट बना के रेडी करेंगे। और बीच-बीच में पानी भी डालते जाएं और ऐसा पेस्ट बनाएं कि इसमें कोई भी गांठें नहीं रहनी चाहिए, क्योंकि पेस्ट गाढ़ा है तो इसमें पानी की ज़रूरत पड़ेगी और कढ़ी में एकदम पतला सा पेस्ट डालेंगे तभी ठीक रहेगा। तो ये देखिए, हमारा पेस्ट है बनके रेडी हो चुका है। ये थोड़ा गाढ़ा है तो इसमें हम पानी डाल के और भी पतला कर लेंगे। तो ये देखिए, हमारा पेस्ट भी बन चुका है, इसे भी एक साइड रख देंगे। अब हम कढ़ी बनाना शुरू करेंगे। तो हमने गैस ऑन कर ली है और उस पर रख दी है कढ़ाई। अब कढ़ाई में हम ऑयल लेंगे। हमने एक बड़ी चम्मच ऑयल लिया है और एक बड़ी चम्मच ऑयल हम बाद में लेंगे तड़के के लिए। अब हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे मेथी, जो हमने मेथी कट करके रखी है।
और मेथी को डालने के बाद में हम इसे चलाते हुए सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे। तो ये देखिए हमारी मेथी है जो सॉफ्ट हो चुकी है, आप देख पा रहे होंगे। तो हमारी मेथी जो है सॉफ्ट हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे जो हमने घोल बना के रखा है उसे डालेंगे। ये देखिए हमारा घोल गाढ़ा ही है। अब इसमें हम तुरंत पानी डाल देंगे। अगर तुरंत पानी नहीं डालेंगे तो ये पेस्ट है जो कढ़ाई में लगना शुरू हो जाएगा और गांठें सी बनना शुरू हो जाएँगी। और इसमें इस तरीके से पानी डाल के हम मिक्स करेंगे और हमें जितनी कड़ी की मात्रा रखनी है उस हिसाब से हम पानी इसमें ऐड कर लेंगे। और देखिए इसका घोल इतना पतला होना चाहिए कि ये कलछी पे ना रुके। देखिए हम आप देख पा रहे होंगे, हमने कलछी आपको दिखाई तो हमारा जो घोल है कड़ी का वो कलछी पे रुक नहीं रहा है। इतना पतला घोल होगा तभी ये पकने के बाद एकदम परफेक्ट कड़ी बनेगी। और अगर गाढ़ा घोल रहेगा तो पकने के बाद बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी कड़ी। तो ये देखिए अब उबाल आ चुका है कड़ी में, हल्का हल्का उबाल आना शुरू है और कड़ी को बीच बीच में चलाते रहें जब तक कड़ी में उबाल ना आए, नहीं तो कड़ी फट भी जाएगी। और जब उबाल आना शुरू होता है तो कड़ी गिरने का भी डर रहता है। तो ये देखिए हमारी कड़ी में उबाल आ चुका है। अब हम इसमें डालेंगे नमक। हम नमक टेस्ट के हिसाब से ले रहे हैं, आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले लें, जैसी कड़ी की मात्रा हो उसी हिसाब से नमक ले लें। और नमक डालने के बाद में हम इसको मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद अब हम कड़ी को पकने देंगे। हमें 15 से 20 मिनट के लिए कड़ी पकानी है। और अगर आपको हरी मिर्च कड़ी में डली हुई अच्छी लगती हैं तो आप उसमें हरी मिर्च डाल दें, मिर्च भी कड़ी के साथ में पक जाएँगी। मुझे बहुत पसंद है ये कड़ी में डली हुई मिर्च। तो आप देख पा रहे होंगे 20 मिनट हो गए हैं कड़ी को पकते हुए और हमारी कढ़ाई पूरी भरी थी और खाली हो गई है। और इसमें देखिए मलाई भी बन गई है, इसका मतलब है हमारी कड़ी पक चुकी है। तो अब हम गैस का फ्लेम है जो बंद कर देंगे। हमारी कड़ी बनके एकदम रेडी है और इसको हम रख देंगे एक साइड में। अब हम लगाएँगे तड़का। तो तड़का के लिए हमने ये प्याज लिया है, अदरक कुटा हुआ है, लहसुन कुटा हुआ है और हरी मिर्च भी हमने कूट कर ले ली है। अब हम तड़का पैन लेंगे और गैस ऑन किया है, उस पर रखा है तड़का पैन। और एक चम्मच हमने ऑयल पहले लिया था और एक चम्मच अब हम ले रहे हैं तड़का के लिए। तो हमने ऑयल सरसों का लिया है, आप खाने वाला कोई भी ऑयल ले सकते हैं। हमारा ऑयल गर्म हो गया है, हमने उसमें आधी चम्मच जीरा डाला है। जीरा चटकने के बाद हमने उसमें प्याज डाला है और प्याज डालने के बाद हम कुछ देर पकाएंगे। इसके बाद में हम बाकी की चीज़ें डालेंगे। तो देखिए हमारा प्याज कुछ पक चुका है। अब उसमें हमने डाल दिया है कुटी हुई अदरक, कुटी हुई लहसुन और कुटी हुई हरी मिर्च। सबको डालने के बाद हम पकाएंगे। हमें तब तक तड़के को पकाना है जब तक लहसुन की अच्छी सी खुशबू ना आने लगे और प्याज का कलर है जो हमें डार्क गोल्डन चाहिए। तो हम इसका डार्क गोल्डन ब्राउन जब तक प्याज का कलर नहीं होता तब तक तड़के को पकाएंगे। तो आप देख पा रहे होंगे हमारा प्याज है पक के रेडी हो चुका है, डार्क गोल्डन ब्राउन हो गया है। हमने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अब तड़के को डालेंगे हम कड़ी में।
और इसके बाद में हम इसे करेंगे मिक्स। तो ये देखिए हमारी methi ki kadhi बनके रेडी हो गई है। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा है और हेल्दी भी है। तो आप भी इसी तरीके से methi ki kadhi ट्राई कर सकते हैं। और अगर आप पहले से ही methi ki kadhi खा चुके हैं, बना चुके हैं तो मुझे कमेंट में बताएं, और नहीं तो भी हमें कमेंट में बताएं। मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.